हाय गाइस, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel health and safety study guide में। मैं आज आपको Fire Extinguisher कितने प्रकार के होते हैं इसके बारे में डिटेल्स में बताने वाला हूँ। आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए। चलो फिर शुरू करते हैं Fire Extinguisher के टाइप कितने होते हैं।
देखिए, पहला जो Fire Extinguisher है वो वाटर टाइप Extinguisher है। दूसरा जो Extinguisher आपको दिख रहा है वो ड्राई पाउडर टाइप Extinguisher है। उसे हम डीसीपी Extinguisher या एबीसी टाइप Extinguisher ही बोलते हैं। उसे डीसीपी Extinguisher को अभी कन्वर्ट करके एबीसी टाइप Extinguisher में उसको कन्वर्ट किया है, उसे मल्टीपर्पज़ टाइप Extinguisher ही बोलते हैं। उसके बाद आपको तीसरा जो Fire Extinguisher दिख रहा है वो जो है वो फोम टाइप Extinguisher है। उसके बाद आपको दिख रहा है चौथा जो Fire Extinguisher है वो CO2 type Extinguisher है, उसे हम कार्बन डाइऑक्साइड Extinguisher भी बोलते हैं। उसके बाद आपको जो दिख रहा है पांचवा जो प्रकार है Fire Extinguisher का वो वेट केमिकल टाइप Extinguisher है। वेट केमिकल टाइप Extinguisher को के टाइप Fire Extinguisher भी बोलते हैं। अब हम carbon dioxide type Fire Extinguisher के बारे में देखेंगे, ठीक है। तो अब देखिए CO2 Extinguisher हम क्लास बी और क्लास सी Fire में भी यूज़ करते हैं। क्लास बी Fire Fire का मतलब जो है वो लिक्विड Fire और क्लास सी Fire का मतलब है गैसेस Fire. ये Fire इलेक्ट्रिकल Fire और गैसेस Fire पे ही ये कार्बन डाइऑक्साइड Fire Extinguisher हम यूज़ करते हैं। ये Extinguisher का डिस्चार्ज जो टाइम रहता है वो ओनली क्या कितना रहता है, एट टू थर्टी सेकेंड ही रहता है। मतलब उसका जो डिस्चार्ज टाइम है आठ या तीस सेकंड में वो पूरा ख़त्म हो जाता है। हम ये Extinguisher four point five K G जो कैपेसिटी है इसका वो Extinguisher के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। आगे देखिए, has a no pressure gauge capacity verified by weight, मतलब ये Extinguisher को प्रेशर गेज नहीं लगाया रहता है, उसको हम वेट मशीन से उसका वेट करते हैं और ये Extinguisher रिफिल है या खाली है वो वेट से ही उसको वेरीफाई करते हैं। आगे आपको दिख रहा होगा कि इसका जो इफेक्टिव रेंज है थ्री टू एट फीट, मतलब क्या कि इसका जो इफेक्टिव रेंज है तीन से आठ फीट तक ही उसका एरिया वो कैच करता है। उसके बाद वो जो Extinguish extinguish by smoothing burning material. मतलब जब हम ये Extinguisher आग पे यूज़ करते हैं उसके बाद जो आग पे क्रिया होती है, रिएक्शन होता है, वो स्मूदरिंग इफेक्ट होता है। मतलब क्या, एक सांस रुक जाने जैसी ये एक क्रिया यहाँ पे क्रिएट होती है, जनरेट होती है। मतलब जब हम Fire Extinguisher use करते हैं उसके बाद जो Fire पे इफेक्ट होता है वो क्या होता है, एक स्मूदरिंग इफेक्ट, मतलब क्या, एक सांस रुक जाने जैसी ये प्रोसेस जनरेट करता है ये। उसके बाद जो है effectiveness decreases as a temperature of burning material increases. मतलब क्या है कि जलती हुई सामग्री का तापमान बढ़ने पर प्रभावशीलता कम हो जाती है। मतलब जब हम ये Fire Extinguisher use करते हैं उसको, उसके ऊपर क्या स्मूदरिंग इफेक्ट होने के बाद क्या होता है, उसके जो आग की जो प्रभावशीलता है वो उसको कम करता है। अब हम आपको वाटर टाइप Extinguisher के बारे में बताएंगे। ये Extinguisher प्रेशराइज वाटर से भरा हुआ रहता है। ये Extinguisher हम क्लास ए Fire पे यूज़ करते हैं। ये क्लास Fire मतलब सॉलिड Fire, सॉलिड मटेरियल, उसमें कार्डबोर्ड, लकड़ी, कपड़ा आदि सॉलिड मटेरियल्स आते हैं। उसके मतलब ये क्या होता है, जब ये मटेरियल जलते हैं उसके बाद ये पूरा जो मटेरियल जलने के बाद ऐश ऐश ही रहती है, मतलब राख बन जाती है। वो सब्सटेंस जो है वो सब सॉलिड Fire में आते हैं। अब हम देखेंगे डिस्चार्ज टाइम। ये Fire Extinguisher का जो डिस्चार्ज टाइम है वो एक मिनट का ही है। मतलब क्या, ये हम जो Fire Extinguisher के बारे में डिस्कस कर रहे हैं वो नौ के जी कैपेसिटी का Extinguisher है, वो उसका जो डिस्चार्ज टाइम है वो एक मिनट में खाली हो जाता है। उसके बाद इसको हम has a pressure gauge to allow visual capacity check, इसका जो प्रेशर गेज रहता है Fire Extinguisher का, उससे हमें पता चलता है कि ये Fire Extinguisher रिफिल है, रिफिल है या भरा हुआ है या खाली है, ये हम प्रेशर गेज से उसको आइडेंटिफाई करते हैं। उसका प्रेशर गेज रेड जोन में र, जब रहता है तो उसको हम खाली है ऐसा समझते हैं। जब वो नीडल्स वो प्रेशर गेज की ग्रीन जोन में रहती है तो वो हम समझते हैं कि ये Fire Extinguisher भरा हुआ है, ओके है, हम इस हम इस Fire Extinguisher को आग पे यूज़ कर सकते हैं, उसको हम चला सकते हैं। आगे देखिए आपको दिख रहा होगा कि उसका जो डिस्चार्ज का नहीं, डिस्चार्ज का नहीं, उसका जो इफेक्टिव रेंज है वो कितना है, 30 या 40 फीट। मतलब ये इसका जो डिस्चार्ज का अपना इसका इसका जो डिस्चार्ज का इफेक्टिव रेंज है, इफेक्टिव रेंज मतलब क्या, एक जगह से दूसरी जगह तक जो मटेरियल्स जाता है उससे उस उसका जो रेंज है उसका कितना है, 30 या 40 फीट तक वो जाता है। अब आगे देखिए, extinguishers by cooling burning effect, मतलब जब हम ये Fire Extinguisher use करने के बाद इसका Fire पे कूलिंग इफेक्ट होता है, मतलब ये आग को ठंडा करने में मदद करता है, इससे आग धीरे धीरे बुझ जाती है।
Thank you for guys, मिलते हैं अगले वीडियो में। ये वीडियो आपको कैसा लग, लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करना ना भूलें। Thank you.